तो गाइज़ जिन स्टूडेंट्स के यहाँ पर मार्क्स कम आए थे उनके एक्सपेक्टेशन से, उनके लिए काफ़ी बढ़िया गुड न्यूज़ यहाँ पर सीबीएसई की तरफ से आ रही है। तो ये जो rechecking का नोटिस है सीबीएसई ने जारी कर दिया है। Hey guys, welcome back again to our fresh video. तो जैसा कि काफ़ी स्टूडेंट्स यहाँ पर रिक्वेस्ट कर रहे थे कि उनके जो मार्क्स हैं उनके एक्सपेक्टेशन से कम आए हैं, तो अब सीबीएसई ने यहाँ पर rechecking का नोटिस जारी कर दिया, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इस नोटिस के तहत आप वेरिफिकेशन, फोटोकॉपी एंड रीएवैल्यूएशन अपनी मार्क्स का करा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल्स में बताऊँगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें अगर आपके मार्क्स कम होते हैं तो आपके कम भी जो मार्क्स हैं वो माने जाएंगे, ठीक है। इसलिए जो इंस्ट्रक्शंस है उनको फॉलो करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जैसा कि नोटिस अभी सीबीएसई ने आज ही रिलीज़ किया है, तो इस नोटिस के तहत यहाँ पर ये जो काफ़ी सारे पैराग्राफ्स दिए गए हैं, मैंने ये रीड आउट कर लिया है, बट आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट जो इनमें से निकलता है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, कंप्लीट जरूर देखें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए। तो आपको मैं इंपॉर्टेंट बातें बताता हूँ। CBSE is having a well settled system of assessment. However, if the student are not satisfied with their evaluation, they are provided an opportunity for verification of marks and facility to obtain the photocopy of their evaluated answer books and the re-evaluation of their answers. Students using these facilities are requested to read the guidelines for availing these facilities carefully before applying to avoid any inconvenience. तो यहाँ पर सीबीएसई ने बोला गया है कि काफ़ी बढ़िया उनका सिस्टम है जिसमें आपका verification of marks, photocopy and जो आपका री इवेल्यूएशन का प्रोसेस है ये सारा फॉलो किया जाएगा। बट यहाँ पर इंस्ट्रक यहाँ पर स्टूडेंट्स को एक और इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि जो भी स्टूडेंट इन फैसिलिटीज़ का यूज़ करना चाहते हैं उनको ये इंस्ट्रक्शंस काफ़ी केयरफुली यहाँ पर रीड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर rechecking में ये तीन प्रोसेस सामने आते हैं। तो पहला है कि वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स, सेकंड है obtaining photocopy of re of evaluated answer book, फिर है री इवेल्यूएशन ऑफ आंसर्स। तो पहले मैं आपको वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के बारे में बताता हूँ। तो वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स में अगर आप अप्लाई करते हैं तो उसमें आपका यहाँ पर जैसे कि टोटलिंग में अगर कोई मिस्टेक है या फिर कोई आपका आंसर चेक नहीं हुआ है तो इस टाइप की चीज़ें वो डील की जाती है। एंड सेकंड है obtaining photocopy of evaluated answer book. तो अगर आप फर्स्ट स्टेप यानी वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के लिए अप्लाई करते हैं एंड उसके बाद भी अगर आपके मार्क्स इंक्रीज़ नहीं होते हैं, then आप अगर सेकंड ये जो प्रोसेस है photocopy of evaluated answer book, इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए अलग से चार्ज लिया जाएगा। एंड अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो जो आपकी आंसर शीट होती है उसकी आपको फ़ोटोकॉपी प्रोवाइड करी जाती है सीबीएसई की तरफ से। एंड आप उसमें चैलेंज कर सकते हैं कि आपको किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में अगर मार्क्स कम अवार्ड करे गए हैं एंड ऑल, तो इस टाइप की चीज़ें यहाँ पर इसमें ऑब्टेनिंग फ़ोटोकॉपी में की जाती है। एंड जो थर्ड प्रोसेस है वो है री इवैल्यूएशन ऑफ आंसर्स। तो जैसा कि आपने सेकंड प्रोसेस तक अप्लाई कर दिया है, तभी आप थर्ड प्रोसेस यानी री इवैल्यूएशन ऑफ आंसर्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो री इवैल्यूएशन ऑफ आंसर्स में क्या होता है कि जैसे कि आपने फ़ोटोकॉपी ली अपनी आंसर शीट की एंड उसमें आपको किसी क्वेश्चन में कम मार्क्स अवार्ड हुए हैं या फिर कोई आपका आंसर चेक नहीं हुआ है, तो इस टाइप की चीज़ें यहाँ पर री इवोल्यूशन ऑफ आंसर्स में डील की जाती है। मतलब कि कहा जाए कि ये तीनों जो स्टेप्स है वो स्टेप बाय स्टेप है, यानी कि आप फर्स्ट स्टेप पे पार्टिसिपेट करेंगे तभी आप सेकंड के के लिए एलिजिबल हैं, अगर आप सेकंड में अप्लाई करते हैं तभी आप थर्ड के लिए एलिजिबल हैं। तो ये जो चीज़ें थी ये मैंने इस नोटिस में यहाँ पर बता रखी है, जो कि मैंने आपको शॉर्ट में समझा दी है। बट और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि मैं अभी आपको समझाने वाला हूँ कि इसका क्या कंडीशन रहने वाली है, आपके मार्क्स कम होते हैं तो आपको आ, क्या करना है एंड ऑल, एंड क्या फ़ीस रहने वाली है ये भी मैं आपको अभी बताऊँगा। तो पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस बता देता हूँ अप्लाई करने से पहले। पहला है कि आपका जो प्रोसेस है वो फुली ऑनलाइन होने वाला है, फ़ीस एंड ऑल सब कुछ आपका ऑनलाइन यहाँ पर लिया जाएगा। एंड सेकंड पॉइंट जो इम्पोर्टेंट है कि आपका जो ये प्रोसेस होने वाला है इसमें आपको सिंगल एप्लीकेशन ही फिल करनी है एंड उसी एप्लीकेशन में चाहे आप एक सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करें। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर सामने आ रहा है जो कि है decrease even by one mark shall be affected. तो यहाँ पर cbse ने क्लियरली बोल दिया है कि अगर आपका एक मार्क्स भी डिडक्ट हो रहा होगा तो उसको यहाँ पर काउंट किया जाएगा। और उसी का अगला पॉइंट जो कि है in case where there is change in marks both increase और decrease such candidates shall have to surrender the marksheet cum certificate which is in their possession, therefore they shall be issued a new marksheet cum certificate. यानी कि आपकी जो अभी करंटली जो मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट्स हैं तो वो आपको सरेंडर करने पड़ेंगे एंड न्यू आपको मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट प्रोवाइड किए जाएंगे। तो उनमें अगर आपके मार्क्स कम हो रहे होंगे तो आपको कम वाले मिलेंगे, अगर ज़्यादा हो रहे होंगे तो ज़्यादा वाले, ठीक है। तो ये आप अपना केयरफुली इसमें अप्लाई करें। एंड अगला जो पॉइंट है possession charges are non refundable. जो आप चार्जेस देंगे, आपने मान लो मान लीजिए अप्लाई कर दिया है, फिर आपको लगता है कि आपको अप्लाई नहीं करना था एंड आप फ़ीस वापस लेना चाहेंगे, बट आपको ऐसा नहीं होगा। एंड यहाँ पर जो फ़ीस है वो नॉन रिफंडेबल है। तो ये पूरा प्रोसेस आपको ऑनलाइन है, आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। एंड इसकी जो चार्ज, जो फर्स्ट प्रोसेस जो मैंने बताया था वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स, तो इसका यहाँ पर चार्ज फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट यहाँ पर cbse चार्ज करेगी। और यहाँ पर जो बाकी डिटेल्स है वो मैंने आपको ऑलरेडी समझा दी है, फिर भी अगर आप देखना चाहें तो आप इसमें देख सकते हैं कि जो आपका कम्युनिकेशन है वो आपकी लॉगिन आईडी बन जाएगी, उसी के अंदर आपको शो होंगे आपके मार्क्स इंक्रीज हुए कि नहीं। In case of change in marks the first communication that marks have been changed will be provided hosted. Uh, therefore once the result is recalculated the actual increase or actual decrease of marks will be provided, uh, will also be provided. तो जो आपकी लॉगिन अकाउंट होगा वहाँ पर आपको पता चल जाएगा। फिर अगला आप देख सकते हैं the applicants are advise to visit CBSE website, आपको रेगुलरली चेक करते रहना है। फिर ओनली those candidates, देखो जैसा कि मैंने आपको क्लियरली बताया था कि only those candidates who will apply for verification of marks online will be eligible to apply for obtaining photocopy of answer book in that subjects. तो आपको जैसे फर्स्ट स्टेप के लिए आप अप्लाई करेंगे तभी आप सेकंड के लिए कर सकते हैं एंड थर्ड के लिए कर सकते हैं। तो ये चीज़ थी। एंड सेकंड ऑप्शन जो आपका फ़ोटो कॉपी वाला है तो उसके यहाँ पर चार्जेस यहाँ पर सेवन हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट हैं एक्स्ट्रा, यानी फाइव हंड्रेड पहले आपको देने पड़ेंगे। अगर फिर आप फ़ोटो कॉपी भी लेना चाहते हैं तो सेवन हंड्रेड आपको अलग से देने पड़ेंगे। तो इसका प्रोसेस मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, फिर भी अगर आपको समझ नहीं आया तो आपको ये मैं नोटिस की लिंक आपको दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। फिर जो थर्ड प्रोसेस होता है जो कि री इवैल्यूएशन ऑफ इवैल्यूएटेड आंसर्स है, तो इसमें है कि जो कैंडिडेट सेकंड फोटोकॉपी के लिए अप्लाई करता है वही इसके लिए एलिजिबल है। एंड इसका जो चार्ज है वो है हंड्रेड रुपीज़ पर क्वेश्चन, यानी आपको किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको अगर मार्क्स नहीं अवार्ड हुए हैं या फिर मार्क्स कम मिले हैं तो आप उस क्वेश्चन को अगर वापस से चेक करवाना चाहते हैं तो उसका हंड्रेड रुपीज़ पर क्वेश्चन यहाँ पर cbse की तरफ से चार्ज, उसकी आपको यहाँ पर मार्किंग स्कीम प्रोवाइड करी जाएगी सब्जेक्ट की। एंड अगर आप उस मार्किंग स्कीम के हिसाब से करेक्ट हैं तो आप चैलेंज कर सकते हैं विथ रीज़न, मतलब कि आपको रीज़न भी बताना है कि आपको इसमें मार्क्स कम मिले हैं या नहीं मिले हैं, या फिर आपको इसमें ज़्यादा मिलने चाहिए थे बट इसमें कम अवार्ड करे गए हैं। जो भी आपका रीज़न है वो आपको बताना है एंड मार्किंग स्कीम को उसको ध्यान में रख के। फिर आपका जो स्टेटस है ऑफ रीवैल्यूएशन वो आपका यहाँ पर जो वेबसाइट है उस पर अपलोड हो जाएगा। और फिर decrease even one mark will shall be affected, हर जगह यहाँ पर लिख रखा है cbse ने, तो इसमें कॉन्फिडेंट है तभी आप अप्लाई करेंगे, यानी कि cbse का यही यहाँ पर मीनिंग निकल रहा है। फिर है result of revaluation will be final and no appeal or review against the revaluation would be entertained. तो ये तीन स्टेप के बाद में फिर आपके पास कोई चांस नहीं है तो ये मतलब कि आप रीवैल्यूएशन तक अप्लाई कर दिए एंड इसके बाद भी अगर आपके मार्क्स नहीं बढ़ रहे हैं तो उसके बाद में यहाँ पर cbse ने क्लियरली बोला है कि उसके बाद आप कहीं अप्लाई नहीं कर सकते एंड नो अपील और review against revaluation would be entertained. फिर तो अब हम इनकी डेट्स एंड फीस की बात करते हैं। तो क्लास ट्वेल्थ का है, सिमिलर टाइप का क्लास टेंथ का भी रिलीज़ हुआ है। अगर टेंथ का भी चाहिए तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले अप्लाइंग जो फर्स्ट प्रोसेस है वेरिफिकेशन, उसके लिए अप्लाइंग डेट है यहाँ पर दो दिन का टाइम मिला गया है, ट्वेंटी सिक्स जुलाई से लेके ट्वेंटी एट जुलाई के बीच में। तो ये आपको अप्लाई करना है एंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट जो कि मैंने आपको बताया था ये यहाँ पर आपको चार्ज देना पड़ेगा। फिर सेकंड जो प्रोसेस है अप्लाइंग फॉर फोटोकॉपी, तो इसका जो अप्लाइंग डेट है वो एट्थ अगस्त से नाइन्थ अगस्त, यानी कि आपको एक दिन का टाइम मिल रहा है एंड सेवन हंड्रेड पर आंसर बुक यहाँ पर चार्ज किया जाएगा। फिर थर्ड जो प्रोसेस है होता है रीएवोल्यूशन का, तो उसके लिए अप्लाई करने की डेट यहाँ पर थर्टीन अगस्त टू फोर्टीन अगस्त यहाँ पर दे रखी है एंड हंड्रेड रुपीज़ पर क्वेश्चन यहाँ पर चार्ज लिया जाएगा। तो ये यहाँ पर कुछ प्रोसेस था रीवैल्यूएशन का, rechecking का। तो I hope आपको समझ में आया होगा। मैंने काफ़ी यहाँ पर डिटेल्स में एंड एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश की है। तो अगर आपका फिर भी कुछ डाउट रह जाता है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके कुछ डाउट्स रहेंगे वो क्लियर कर दूंगा, ठीक है।
और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे लाइक ज़रूर करें। मैंने एज अ फ्रेंड आपको समझाने की कोशिश की है पूरा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Take care and bye.